लोगों ने तालियां तो बहुत सुनी जब एयरपोर्ट से हम अपने जहाज़ की तरफ बढ़ रहे थे, पर किसी ने वहाँ जो लोग रो रहे थे करा करा के, वो शायद I think जो है लोगों ने, कई लोगों को पता नहीं होगा कि कितने लोग रो रहे थे जब हिंदुस्तानी वो बोल रहे थे कि जब वहाँ से निकल रहे थे।
हाँ, वो video देखा था। हम्म। स्वागत है आप सभी का latest reaction mix के एक और नए video में। तो दोस्तों, टर्की में जो अर्थक्वेक आया था तो वहाँ पे मदद करने के लिए हमारे आर्मी के कई सारे जवान गए थे वहाँ पे रिलीफ और रेस्क्यू करने के लिए। तो उनमें से कई सारे वापस भारत आ गए हैं। तो उन्हीं के साथ मोदी जी बातचीत कर रहे हैं, उनको एक्सपीरियंस के बारे में पूछ रहे थे या कोई कठिनाई आई उस मिशन में। तो देखते हैं आज का Mix reaction. वाह, क्या एंट्री शॉट है।
जब मैं राउंड ले रहा था तो एक पेशेंट का रिलेटिव वो देख के समझ गया कि मैं यहाँ का कमांडिंग ऑफिसर हूँ। उसने जस्ट मेरे दोनों हाथ पकड़ के आंखों से लगाए और चूमा। तो आ, आ, मैंने मैं भी झुक गया।
वाह,
तो उसने कहा आप समझ सकते हैं ये इसका मतलब क्या है? मैंने कहा आप मुझे इज्जत दे रहे हैं। तो कहते हैं नहीं, आप मेरे पिता समान हैं।
हाँ,
तो मैं मैं काफ़ी गदगद हो गया।
वाह, क्या बात है।
पर उसके बाद वो बोलता है सर मैं इस कंट्री की यंग जनरेशन हूँ और मैं आपको आश्वस्त करता हूँ कि आ, आने वाली जनरेशन्स याद रखेंगी कि आपके देश ने हमारे देश के लिए क्या किया।
हाँ, बहुत मदद की है तो ऑफ कोर्स।
कि महिला कह रही है कि मेरे लिए सबसे पहले अल्लाह है और आज की डेट में हमारे लिए सेकंड नंबर पे आप हो।
जी, वाह, जान जो बचाई है, प्यार है उन लोगों का।
ये जो डॉग स्क्वाड था आपके साथ, क्योंकि ये हमारे यहाँ इतनी ठंड नहीं है, वहाँ उनको इतनी ठंड में जाना था, उन सबकी हेल्थ कैसी रही?
<laughs> हाँ,
यहाँ से चाहे वहाँ पे भी हमारी डॉग की तबीयत बहुत अच्छा, बिल्कुल अच्छा काम किया इन्होंने और अभी भी अच्छी है, बढ़िया है सर।
नाइस,
हम्म।
हमने सबसे पहले डॉग्स जूली को रबल्स की तरफ छोड़ा, तो जूली ने रबल्स की तरफ देखकर बाहर करके लाइव विक्टिम होने का इंडिकेशन दिया।
गुड। जूली,
उसके बाद में फिर हमने रोमियो को उसके कंफर्मेशन के लिए छोड़ा और रोमियो ने फिर से बाहर करके उसको वहाँ लाइव विक्टिम होने का कंफर्मेशन दिया।
क्या बात है। <laughs>
हमने दो छोटी बच्चियों को रबल से अस्सी घंटे और एक सौ चार घंटे के बाद अर्थक्वेक के निकाला उनको ज़िंदा।
ट्रेनिंग मिलती है ना तो। वाह, Eighty hours.
लोगों ने तालियां तो बहुत सुनी जब एयरपोर्ट से हम अपने जहाज़ की तरफ बढ़ रहे थे, पर किसी ने वहाँ जो लोग रो रहे थे करा करा के, वो शायद I think जो है लोगों ने, कई लोगों को पता नहीं होगा कि कितने लोग रो रहे थे जब हिंदुस्तानी वो बोल रहे थे कि जब वहाँ से निकल रहे थे।
हाँ, वो video देखा था। हम्म,
तिरंगा लेकर हम जहां भी पहुंचते हैं वहां एक आश्वासन मिल जाता है कि अब भारत की टीमें आ चुकी है।
मुश्किल समय में एक मदद जो की है तो हाँ,
इसलिए आज दुनिया भर में भारत के प्रति एक सद्भावना।
कहीं भी हो पहुंच जाते हैं हम। बिल्कुल।
बहत्तर घंटे से ज़्यादा वो मलबे में दबी हुई थी। पेशेंट जब आई थी वो स्ट्रेचर में आई थी और जब वो हॉस्पिटल से गई है तो वो अपने पैरों में चल के गई थी और जाते टाइम उसके आंखों में आंसू थे हमें धन्यवाद करते हुए, और उसने मतलब हमें भगवान के इक्विवेलेंट बोला और बोला कि जितना धन्यवाद मैं उनका करती हूँ मैं उतना ही धन्यवाद आपका कर रही हूँ।
नहीं, यही मैम है वो पिक्चर जो वायरल हुई थी।
भारतीय वायुसेना का ग्लोब मास्टर जब भी जहाँ उतरता है, लोगों में एक अलग सा उत्साह पैदा हो जाता है। उन्हें लगता है कि भारत उनकी मदद करने आ गया। जो छवि भारत की आज की डेट में दूसरे देशों में है कि कहीं भी कुछ भी होगा तो भारत जितनी हो सकेगा ज़रूर मदद करेगा और किसी और से ज़्यादा ही करेगा।
हाँ हाँ, सबसे पहले पहुंच भी जाएगा।
हमारी संस्कृति ने हमें वसुधैव कुटुंबकम की सीख दी है।
ह्यूमैनिटी के लिए तो हम आगे ही हैं।
देश कोई भी हो, अगर बात मानवता की है, मानवीय संवेदना की है, तो भारत मानव हित को ही सर्वोपरि रखता है।
यप, बिल्कुल सबसे पहले पहुंचेगा, ये नहीं देखेगा कौन सा देश है।
ये जो ऑपरेशन करने के लिए आए हुए अलग अलग टीमें थी, उनकी कुछ जरूरत पड़ गई तो वे भी एक दूसरे को मदद करते थे कि क्या था? ऐसा कोई अनुभव है किसी का?
एक ऑपरेशन साइट में हमें तुर्की की टीम जो थी उसके साथ काम करने का लगातार मौका मिला और लगभग बहत्तर घंटे तक उस साइट पे हम काम करते रहे सर। कि हम लोग जब काम कर रहे थे तो अपनी टेक्निक्स को अडॉप्ट करते हुए ब्रीचिंग करके कम से कम रबल को हटा के अंदर घुसने की कोशिश कर रहे थे एंट्री की, लेकिन जो लोकल आर्मी यूनिट्स उनकी थी वो ज़्यादातर हैवी मशीनरी का इस्तेमाल करते हुए उस लोड को हटाना चाह रहे थे।
हम्म,
तो लास्ट में फिर यही हुआ कि उन्होंने हम लोगों को पूरी तरह से बोला कि आप इसको कीजिए, हम देख रहे हैं, और उसके बाद उन्होंने एंट्री हमारे मेथड के थ्रू अंदर की।
प्रोफेशनल आर्मी है, इसको ट्रेनिंग कहते हैं। <laughs>
operation dost मानवता के प्रति भारत के समर्पण और संकट में फंसे देशों की मदद के लिए तत्काल खड़े होने के हमारे कमिटमेंट को भी दर्शाता है।
हम्म, यप, क्या बात है, सभी के साथ पिक्चर है।
मैं सुना आप में से किसी के जुड़वा बच्चों को छोड़ के चली गई थी आप? हाँ, तो आकर के बच्चों को मिलना हुआ कि नहीं हुआ है?
ओ,
अभी नहीं हुआ।
अभी नहीं मिले,
ये बहुत बड़ी देश के लिए प्रेरणा है। पहली बार गए होंगे जी सर।
सेक्रीफाइस है।
आप में से कहीं होगा तो पासपोर्ट भी पहली बार बना होगा।
<laughs> क्या एंट्री और क्या एग्जिट भी है।
क्या बोले हो यार, कसम से आंखें नम हुई है पापा, खुदा की कसम यार, हल्के हल्के आंखें नम हुई है हमारी, खुदा की कसम उठा के कहते हैं यार। उधर जब एक फैमिली आती है और उसका एक बंदा आपको आके कहता है कि भाई एक भाई तुम मेरे बाप की जगह हो, तुम मेरे रिश्तेदारों के अंदर इलाज कर रहे हो, उससे बड़ी क्या बात हो सकती है। लड़की आ कहती है वो आर्मी वाली, देखो हमें तो नहीं पता ना उनके साथ क्या एक्सपीरियंस हुआ, हमें देखने को मिला कि भारत ने कैसे तुर्की वालों को बचाया।
तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। सबसे पहले तो अच्छी बात है कि हमारे प्रधानमंत्री जी ने उन जो लोगों मदद करके वापस आए हैं उनके साथ बातचीत की, उनसे मिले और उनका हौसला बढ़ाया। ये एक अच्छे लीडर की यही खूबियाँ है कि ऐसे अपने आर्मी के लोग हैं या अपने अंदर जो काम करते हैं उसको इस तरह से मोटिवेट करना तो बहुत ही अच्छी बात है। और जहाँ तक बात रही टर्की के हेल्प करने की, तो हम कभी भी ये नहीं देखते कि वो हमारा दुश्मन मुल्क है या हमारे साथ है या हमारे अगेंस्ट में है। जब ह्यूमैनिटी की बात आती है तो इंडिया सबसे पहले आगे आ जाता है मदद करने के लिए, चाहे वो जो भी देश हो। सिर्फ एक देश एक देश को छोड़ के, वो हमारा पड़ोसी देश, क्योंकि हम हमारे जो सनातन धर्म है वो हमें यही सिखाता है। तो अच्छी बात है कि हमारी टीम वहाँ पे गई, लोगों की मदद की और अभी भी कर रहे हैं। ऐसा नहीं कि ये जो कुछ लोग आ गए हैं वो शायद फिर से दूसरी टीम भेजेंगे या कुछ ऐसा कुछ होगा। तो वीडियो देख के बहुत ही अच्छा लगा और जो उन लोगों को भी प्रेज मिला है वहाँ की आ, लोगों से, क्योंकि इस सिचुएशन में कोई भी मदद करने आता है तो उन लोगों का भी मोटिवेशन मिलता है कि हम इस सिचुएशन से बाहर निकल सकते हैं। तो आपको कैसा लगा ये वीडियो वो हमें कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना मत भूलिए और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना भी मत भूलिए।